My dear future doctors, एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Chandrahas Sir पे। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस बार जो एप्लीकेशन फॉर्म NTA ने रिलीज किया है उसमें कुछ मेजर चेंजेस देखने को मिला है। सबसे बड़ा मेजर चेंजेस आपको बता दूं कि NTA ने एक अलग से वेबसाइट जारी किया है, NEET dot N T A online dot in. ये बात ध्यान रखिएगा, मैं दोबारा लिख रहा हूँ, बोल रहा हूँ, NEET dot N T A online dot in एक नया वेबसाइट जारी किया है। साथ ही साथ यहाँ पे एक चीज़ और बोला गया है, एक एडवाइस दिया गया है प्रॉपर NTA की तरफ से कि एप्लीकेशन फॉर्म आप एक ही बार फिलअप कर पाएंगे, क्योंकि आपका एप्लीकेशन फॉर्म कहीं ना कहीं आधार कार्ड से लिंक होगा। अगर कुछ गलती करते हैं तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए केयरफुली बिल्कुल भरें और मोबाइल नंबर एक ही आप यूज करेंगे जो आप काउंसलिंग के टाइम में भी यूज करेंगे। ईमेल ईमेल आईडी अपनी जो है वो बिल्कुल वही आप डालिएगा जो ईमेल आईडी आपकी काउंसलिंग तक एग्जिस्ट करे, क्योंकि NTA की तरफ से जितने भी इंफॉर्मेशन होंगे वो आपके उसी ईमेल आईडी पे आएगा। दूसरा इन्होंने जो बोला है वो एक और इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे बोली गई है, वो है यहाँ पे photo, six to eight passport size photo रखना है यहाँ पे, और four to six card, post card size four into six का कलर्ड फोटोग्राफ होना चाहिए। लेकिन उसमें एक स्पेशल चीज मेंशन किया गया है कि उस कलर्ड फोटोग्राफ का जो बैकग्राउंड होगा वो व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। तो आप लेटेस्ट फोटो जरूर खिंचवा लीजिएगा। अभी आज से लेकर 9 मार्च तक बहुत लंबा टाइम है फॉर्म भरने का, थोड़ा स्थिर से फॉर्म फिलअप कीजिए। अगर किसी तरह की कोई परेशानी हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, वहां पे मैं आपको जवाब दूंगा कि किस तरह से क्या कहां पे आपको रिक्वायरमेंट पड़ रही है। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हो साफ-साफ लिखा हुआ है कि नीट यूजी की काउंसलिंग तक आपका एग्जिस्ट करने वाला नंबर होना चाहिए, ये बात जरूर दिमाग में रखिएगा। और यहाँ पे लिखा गया है कि जितने भी रेगुलर चेकअप अपडेट, जो भी अपडेट आपको NTA की तरफ से दिया जाएगा वो exam dot N T A dot A C dot in पे होगा, ये ध्यान रखना है। मैं फिर से बोल रहा हूं कि आप 2024 नीट यूजी के रिगार्डिंग जो भी अपडेट देखेंगे वो NTA के website exam dot N T A dot A C dot NEET पे, मतलब इस बार ये चीज़ें चेंज की गई है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा ताकि आपको सारी बातें पता चले। या फिर आयुष मिनिस्ट्री का वेबसाइट जो है वो W W W dot Ayush dot government dot in पे भी आप देख सकते हैं, जो भी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन या जो भी लेटेस्ट चेंजेस NTA की तरफ से किया जाएगा। तो आप लोग सारे इंफॉर्मेशन और सारे Big Changes के लिए तैयार रहिए। पेपर पैटर्न में मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि इस बार जो पेपर का पैटर्न है उसमें किसी तरह का कोई चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है। 200 मिनट का टाइम, थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट जो टाइम रखा गया है वो बिल्कुल वैसा है और वही 200 क्वेश्चन वाला शेड्यूल रखा गया है, मतलब किसी तरह का कोई चेंजेज नहीं, इंक्लूडिंग एग्जामिनेशन टाइम भी वही रखा गया है, 2 बजे से लेकर पाँच बज के बीस मिनट तक इवनिंग। तो आपका ना तो टाइम एग्जाम का टाइम चेंज किया गया है और ना ही आपका एग्जाम का पैटर्न। बहुत जगह हल्ला हो रहा था कि इस बार एग्जामिनेशन का पैटर्न चेंज किया जाएगा, न्यू पैटर्न पे आएगा। हाँ, ये जरूर है कि सिलेबस कटा हुआ जो है वो नहीं आएगा, उस पर भी अभी हम चर्चा करेंगे और उसके लिए हम एक डिटेल वीडियो आपको अलग से देंगे। तो मेरे साथ बने रहिएगा, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए जोश जुनून के साथ।